हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मैं फिर से आज एक पीके कार्ड रीडिंग कर रही हूँ और इस रीडिंग का थीम मैं आपको बता देती हूँ कि आने वाले थर्टी डेज आपके लिए क्या लेकर आ रहे हैं, क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, क्या ब्लेसिंग्स है, क्या चेंजेस हो रहे हैं आपकी लाइफ में। जो भी एनर्जीज आपकी निकलेगी मैं यहाँ पर बताऊँगी। यहाँ पर मैंने दो पाइल रखी हुई हैं, आपको इसमें से एक सिलेक्ट करना है पीस से, शांति से और आराम से। ये है pile number one, angel of peace, pile number one, and pile number two, angel of spiritual gifts, angel of spiritual gifts, pile number two. Okay, अगर आप पाइल सेलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आप पूरी रीडिंग भी देख सकते हैं पीस से और आराम से, और जो मैसेज आपसे रेजोनेट करते हैं वो आपके होंगे, अदरवाइज वो किसी और के होंगे, इसलिए अपने आप को ओपन करके रखें। ओके, और ये पीके कार्ड रीडिंग है, टाइम बेस्ड रीडिंग है और इसका टाइम मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख लेना। जिसे भी personal reading चाहिए उस whatsapp number भी मैंने मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख लीजिएगा। ओके, तो यहाँ पर मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ एंजल ऑफ पीस से। हाय pile number one, तो जिसने भी एंजल ऑफ पीस का कार्ड चूज़ किया था उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। इस कार्ड से मैं अभी आपको ये बताऊँ कि आपकी है ना जो जिसे आप अंदर से अंदर से आपकी जो भी खूबसूरती है ना, आ, कहते हैं ना कि हमारा मन कैसा है और हमारी आत्मा कैसी है, हमारी सोच कैसी है, वो जब अब बाहर निकल के आती है ना तो हकीकत में हम हैं कौन। ओके, हकीकत में हमारी पहचान वो तभी हम बता पाते हैं। तो आने वाले थर्टी डेज में वो आम, आपका ओरिजिनल ओरिजिनल जो पिक्चर होती है, ओरिजिनल जैसे आप हो, नेचुरल जैसे आप हो, उसी तरीके से आप यहाँ पर काम करने वाले हो। बहुत ज़्यादा आपके अंदर एक पीस देख रही हूँ, बहुत ज़्यादा आपके अंदर एक शांति देख रही हूँ इन आने वाले थर्टी डेज़ में। यहाँ पर आपको लोगों का बहुत ज़्यादा अप्रिशिएशन आपकी तरफ यहाँ पर आता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। काफ़ी गिफ्टेड के लिए आप काबिल बन रहे, बना, खुद को बना रहे हो आप अपने अंदर। एक, एक ठहराव, एक ठहराव जो बोलते हैं ना कि हाँ, इस, इस पर्सन के अंदर कितनी आ, एक सुंदरता है। ये सुंदरता ऊपरी सुंदरता की बात नहीं कर रही हूँ मैं यहाँ पर, आपके मन की सुंदरता की मैं बात कर रही हूँ यहाँ पर कि आपका आ, मन कितना सुंदर है, आपका दिल कितना सुंदर है, वो दिल कितना प्यारा है आपका। यहाँ पर आप आ, इन थर्टी डेज में आप काफ़ी एक कहते हैं ना कि जब हम भगवान की भक्ति में हम बहुत ज़्यादा जैसे लीन होने लगते हैं या भगवान से हम बहुत ज़्यादा प्रेयर प्रार्थना करते रहते हैं तो उसके फेस पर अलग ही जैसे चमक, ग्लो और एक अलग सा ही एक शांति हमें महसूस होने लगती है। ओके, तो वो यहाँ पर आप बहुत हद तक अपने अंदर यहाँ पर देख पाओगे। ओके, बहुत ज़्यादा आपको गिफ्ट यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। ओके, ये आ, शायद आपका कोई हो सकता है करीबी ही है शायद जो आपको ये सब चीज़ें देने के लिए अभी रेडी है। तो मैं यहाँ पर अब आपके लिए कार्ड से निकालती हूँ एनर्जी डेक से। Thank you thank you. आने वाले थर्टी डेज पाइल वन के लिए कैसे रहे, आने वाले थर्टी डेज पाइल वन के लिए कैसे रहना, थर्टी डेज पाइल वन के लिए कैसे रहना है, थर्टी डेज पाइल वन के लिए कैसे रहने वाले। Okay, journey first card and second card the world and third card rest of revelation. यहाँ पर जिसकी अभी मैं बात कर रही थी, एक पीस, एक शांति, एक भगवान की जो भक्ति में बहुत, एक कहते हैं ना कि हाँ, जब हम भगवान की भक्ति में इस कदर अपने आप को ऐसा कर लेते हैं कि जहाँ पर बस एक कहते हैं ना एक शून्य की ऊर्जा है ना, जहाँ पर कुछ भी नहीं होता है, वो एक मेडिटेशन, ध्यान, योगा काफ़ी हद तक आप, मुझे ऐसा लग रहा है एक आ, आपकी जो आपकी जो जर्नी है ना, आप जिस जर्नी पर हो उसमें मैं आपकी ग्रोथ देख रही हूँ पाइल वन। आप है ना शायद एक दुनिया को जीतने का जज्बा रखते हो आप अपने अंदर। आपकी सोच मुझे बहुत ऊपर की तरफ लेके जा रही है। आपको खुद को मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि आपकी सोच है ना, आपकी जो कहते हैं ना कि सोच से ही इंसान या सोल बड़ी या छोटी होती है, कहते हैं ना सोच बड़ी रखो, तो वही चीज़ मैं आपके लिए देख रही हूँ कि आपकी जो आपके जो विचार है ना वो आपको काफ़ी ऊपर तक आपको लेके जाने वाले हैं। आप आप छोटा नहीं सोच रहे हो, बहुत कुछ बिग बिग शायद आपको कुछ करना है यहाँ पर आने वाले थर्टी डेज में। आप उसके ऊपर शायद प्लानिंग कर रहे हो या आ, उसके ऊपर एक्शन लेते हुए मुझे नज़र आ रहे हो, क्योंकि आपके अंदर है ना एक ठहराव मैं यहाँ पर देख रही हूँ, एक शांति की ऊर्जा मैं देख रही हूँ, एक एक रास्ता आपने पकड़ लिया है। ओके, जिस रास्ते पर आपको जाने से कहते हैं ना कि वो ब्रह्मांड, ओके, वो ब्रह्मांड की ऊर्जा से अपने आप को मिला लेना, वो ये थर्टी डेज आप शायद अपने आप से मिल रहे हो, अपने आप को जान रहे हो, अपने आप को समझ रहे हो। जैसा कि मैंने इस कार्ड से आपको बताया कि आपकी वो अंदरूनी अंदरूनी खूबसूरती यहाँ पर बाहर निकल के आने वाली है। आप काफ़ी लंबी जर्नी पर निकल चुके हो। ये एक मैं इस चीज़ को मैं एक Spiritual Journey भी कह सकती हूँ। यहाँ पर कोई कोई ट्विन फ्लेम जर्नी पर भी है, कोई कोई किसी ने अभी हाल फिलहाल में मेडिटेशन, ध्यान, योगा वो सब करना स्टार्ट किया है या आप काफ़ी टाइम से कर रहे हो, तो उसकी बदौलत आपको जो एक एक कहते हैं ना, एक गाइडलाइंस मिल जाना, एक रास्ता मिल जाना, उसकी वजह से आप काफ़ी अपने रास्ते पर चल पड़े हो और उसी की वजह से आप काफ़ी यहाँ पर अपनी चीज़ों के करीब आप अपने आप को समझ पाओगे आने वाले थर्टी डेज में। ओके, आप काफ़ी काफ़ी अलग सोच रहे हो, डिफरेंट सोच रहे हो, काफ़ी कुछ अलग करने का यहाँ पर सोच रहे हो, क्योंकि आपकी एनर्जी है ना बहुत अपर लेवल पे दे, देख रही हूँ मैं। एक ठहराव, एक ठहराव की ऊर्जा है यहाँ पर, कुछ बड़ा करने का जुनून है यहाँ पर, लंबी रेस का जिसे घोड़ा कहते हैं ना, लंबी यात्रा, ठीक है, जो कभी ना ख़त्म होने वाली, एक आपका एक ऐसा आपका शायद आपके अंदर कुछ चीज़ें ऐसी पनप सकती हैं जो आपको बहुत आगे तक यहाँ पर लेके जाएंगी। एक अपने आप को शायद उस चीज़ के लिए पहले प्लानिंग कर रहे हो, फिर उस चीज़ के लिए अपने आप को रेडी कर रहे हो उस चीज़ में ढालने के लिए। ओके, कि हाँ मुझे कुछ बड़ा करना है, मुझे आगे की तरफ यहाँ पर जाना है, पर जाना कैसे है, किस रास्ते जाना है, वो रास्ता एक जब मिल जाता है हमें, ओके, तब हम बहुत इजीली और आराम से उसकी तरफ हम चल पड़ते। यहाँ पर आने वाले तीस दिन यकीन मानिए कुछ बड़ी चीज़ें भी हो सकती हैं आपकी तरफ आ सकती हैं, या आप खुद कर सकते हो, या फिर आपकी वो कहते हैं ना सोच, कुछ बड़ा करने का सोच रहे हो आप शायद। ओके, मैं यहाँ से टैरो से देखती हूँ आपके लिए। Thank you universe, thank you so much. एक डेफिनेटली आपकी बहुत सारी चीज़ों में एक न्यू बिगनिंग है, अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं आपकी तरफ, पीस आ रहा है, एक शांति आ रही है, काफ़ी एक, एक फिर से आप अपने आप को एक वापस उठा रहे हो, खड़ा कर रहे हो, बहुत सारी नई नई चीज़ों के लिए आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो। आने वाले तीस दिन में आप काफ़ी अपने अंदर चेंजेस देख रहे हो, काफ़ी बदलाव आप देखोगे। वो एक गाइडलाइंस भी होगी आपके लिए, मिलती रहेंगी, यूनिवर्स एंजल्स आपको काफ़ी आगे की तरफ भी लेकर जाएंगे। Okay, six of wands definitely जो मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पर। Okay, the high priestess and third king of pentacles. बिल्कुल मैं यहाँ आने वाले थर्टी डेज फ्रेंड्स, पता है आपको, आप जिस रास्ते पर हो ना, जो भी आप काम कर रहे हो, जिस जिस एक कहते हैं ना, एक चीज़ों को पकड़ लेना, उसके ऊपर पूरा अपना समय लगाना, अपना दिमाग लगाना, अपनी एनर्जी को लगाना, एक एक फोकस लगा के रखना, तो वो चीज़ें आपकी ग्रोथ की तरफ हैं। उसमें आपको ग्रोथ आप देख रहे हो और काफ़ी आप ईमानदारी से अपने काम को करते हुए नज़र आ रहे हो। जैसा मैंने यहाँ पर इस कार्ड से भी आपको बताया कि आपको लोगों का प्यार बहुत मिलेगा, बहुत सपोर्ट यहाँ पर मिलेगा, बहुत सारे गिफ्ट्स भी मिल सकते हैं आपको। और वो कहते हैं ना कि पुश करना, ओके, कोई कोई एनर्जी ऐसी होती है कि पीछे की तरफ हमें खींचती हैं, लेकिन ये ये टाइम आपका है pile वन। इस टाइम में आप आपको कोई पीछे खींचने वाला है ही नहीं, क्योंकि आपकी एनर्जी बहुत शिफ्ट हो रही है, चेंजेस हो रहे हैं आपकी एनर्जी में। ओके, क्योंकि आप खुद यहाँ पर एक ऐसी सोल हो कि आप खुद अपने आप को गाइड कर रहे हो, आप खुद प्लान कर रहे हो। और ये कौन कर रहा है पता है? आपकी सोल आपको बहुत ज़्यादा गाइडलाइंस देगी, बहुत ज़्यादा आपको इशारे करेगी, बहुत ज़्यादा आपको कहते हैं ना, जब हम खुद ही अपने आप को जान लेते, समझ लेते हैं, ओके, आपने अपने आप को शायद जाना है, समझा है कि आप कौन हो, और जब हम अपनी चीज़ों को बैलेंस कर लेते तो डेफिनेटली वहाँ पर कुछ बड़ा बनता है। ओके, आप काफ़ी, आपके अंदर काफ़ी ज्ञान है, काफ़ी एक नॉलेज आप लिए बैठे हो, और उस नॉलेज और ज्ञान के बलबूते पर आप कुछ बड़ा कर सकते हो। ओके, जिसमें आपको सक्सेस है, लोगों का सपोर्ट है, एप्रिसिएशन है और सफलता है, और काफ़ी लंबा आप जा रहे हो यहाँ पर। किंग ऑफ पेंटिकल्स, आपको अभी तक शायद एक शायद आगे नहीं बढ़ पाते थे, या आपने शायद अपने ऊपर जो काम किया है ना, मेडिटेशन, ध्यान, योगा, पीस में ले जाना, शांति में अपने आप में रखना, तो वहाँ पर आपने बहुत हद तक अपनी एनर्जी को एक कहते हैं ना एनर्जी जो अभी तक डाउन थी, अब वो ऊपर की तरफ, जो मुझे ऐसा लग रहा है आपका रूट चक्रा पहले ब्लॉक था, जिसकी वजह से आप आगे नहीं बढ़ पाते थे, ना ही आगे के बारे में सोच विचार कर पाते थे। लेकिन यहाँ पर अब आपने बहुत हद तक अपने ऊपर काम किया है, जिसकी वजह से आप उस सोच से, आपकी जो सोच थी ना, उस सोच से काफ़ी ऊपर उठे हो। ठीक है, शायद हेल्थ में भी कुछ इश्यूज थे आपके, मेंटली कुछ इश्यूज थे आपके, जिसकी वजह से आप शायद अपने आप को भूले बैठे थे, अपने आप से दूर थे। लेकिन आने वाले तीस दिन शायद आप अपने आप को जान पा रहे हो, समझ पा रहे हो और कुछ बड़ा करने वाले हो, लंबी जर्नी आप निकलने वाले हो। ये आध्यात्मिक जर्नी देख रही, ऐसी जर्नी नहीं घूमने फिरने वाली मस्त, वो नहीं, आध्यात्मिक जर्नी है आपके लिए। ठीक है, सब अपने अपनी सिचुएशन से यहाँ पर मैसेज लेंगे। मैं यहाँ पर चक्रा से देखती हूँ आपके लिए। Thank you, thank you, thank you so much. Two two means four, okay, four मतलब new beginning, new opportunities, success, professions. बिल्कुल डेफिनेटली यहाँ पर न्यू बिगनिंग है। हार्ट चक्रा जो कि आप अपने आप को खोल रहे हो, अंदर से क्या हो उसको दिखा पा रहे हो। आपका हार्ट चक्रा भी ओपन किया जा रहा है, आपको बताया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से, एंजल्स की तरफ से कि आपको अपना खुश रहने की ज़रूरत है और जो चीज़ें आपकी तरफ आ रही हैं उसे लेने की ज़रूरत है। डेफिनेटली एंजल्स काफ़ी आपको हेल्प करेंगे आगे बढ़ने के लिए कि आपको कैसे काम करने की ज़रूरत है। एक एंजल्स आपको हेल्प यहाँ पर कर रहे हैं कि इस कंफ्यूजन से आपको इस तरीके से बाहर निकल सकते हो। एंजल्स की प्रॉपर ये थर्टी डेज आपको गाइडलाइंस मिलती रहेंगी ताकि आप स्मूथली आपकी जर्नी पर आप काम कर सको, आगे निकल सको और सक्सेस की तरफ यहाँ पर जा सको। ओके, मैं यहाँ से ये, ये एक कंफ्यूजन वाली एक आप अभी तक एक शायद बहुत ज़्यादा अपने अंदर एक कंफ्यूजन देख रहे थे, काफ़ी सोच विचार में डूबे हुए रहते थे, लेकिन वो कहते हैं ना एक फिर से अपने आप को फिर से खड़ा करना, एक नए रास्ते पर लेकर जाना, नई जर्नी एक स्टार्ट। आने वाले तीस दिन आपके लिए एक न्यू, न्यू जर्नी है, न्यू बिगनिंग है आपके लिए। कुछ बड़ा करते हुए आप अपने आप को देख रहे हो। Cosmic getaway, okay, one card soul universe, hmm, voice of truth. यहाँ पर देखो मैं आपको बताऊं, यहाँ पर cosmic gateway, your thoughts are magical and powerful, miracles changes are recordings. यहाँ पर आपके पता है, यहाँ पर ये थर्टी डेज आप जो भी आपके विचार होंगे, जो भी आपकी सोच होगी, वो एक मैग्नेट का काम करने वाले हैं। ओके, यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कॉस्मिक एनर्जी, मतलब अंतरिक्ष ऊर्जा। ओके, वो आपके थॉट्स डायरेक्ट यूनिवर्स से एक मैग्नेट की तरह आपके यहाँ पर काम करने वाले हैं। पावरफुल मिरेकल्स आप यहाँ पर देखोगे आने वाले तीस दिन में। चेंजेस, बहुत पॉजिटिव चेंजेस होंगे आपकी लाइफ में यहाँ पर, क्योंकि पता है आपका ये हाई प्रीस्टिस क्या होता है कि बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव होती है ये, बहुत ही ज़्यादा। वो अपनी अंतर मन से जुड़ जाती है ना, अगर आप अपने अंतर मन से जुड़ गए तो आपको किसी की ज़रूरत नहीं, आपकी सोल ही आपको गाइड करती रहेगी, वही बताती रहेगी। यहाँ पर वही है कि आप अब आपकी जो सोच है वो मैग्नेट का काम यहाँ पर करने वाले, आप बहुत ज़्यादा पावरफुल मिरेकल्स चेंजेस आप अपनी लाइफ में यहाँ पर देखने वाले हो। ठीक है, यहाँ पर आपको एक कहते हैं ना कि किसी एनिमल्स के अगर किसी की हेल्प हो सकती है तो आने वाले तीस दिन के अंदर अगर आप किसी एनिमल की हेल्प करते हो तो यहाँ पर आपको वो करने की ज़रूरत है। ठीक है, यहाँ पर वॉइस ऑफ ट्रुथ, यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि आपको डट कर खड़ा रहना है और आपका जो पर्पस है सिर्फ उसी पर्पस की तरफ आपको फोकस करने की यहाँ पर ज़रूरत है। ठीक है, अपने अंदर से जो डर है, जो फेयर है, जो चीज़ें आपको रोकती हैं, सच बोलने से रोकती है, आगे बढ़ने से रोकती हैं, तो उस, उसको बोलना सीखो, आगे बढ़ना सीखो। आने वाले तीस दिन आप बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों के ऊपर यहाँ पर काम करने वाले हो। अपने पर्पस, लाइफ पर्पस जो है, जिस जर्नी पर आप निकल चुके हो, उस पर आप यहाँ पर एक स्ट्रांगली यहाँ पर डिसीजन लेने वाले हो। ठीक है, रिलीज करने वाले हो उन तमाम सिचुएशन को जो आपको आगे बढ़ने से रोकती है, चाहे वो पर्सन हो सकते हैं, चाहे आपका डर हो सकता है, चाहे आपकी थॉट्स हो सकते हैं। ओके, ये सारी चीज़ें आपके थर्टी डेज में यहाँ पर एनर्जीज निकल के आई हैं। तो मैं इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रेजोनेट होगी। अगर होती है तो please like, comment, subscribe. Thank you, thank you so much and bye pile one. Hi pile number two. तो जिसने भी एंजल ऑफ स्पिरिचुअल का गिफ्ट का कार्ड चूज़ किया था उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। Pile number two, please video को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करना और जिसे भी personal reading चाहिए वो मेरा व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मैंने अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, तो वहाँ से आप देख सकते हो।
ओके, तो मैं इस कार्ड से बताऊं कि आने वाले थर्टी डेज आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आ रहे हैं, कैसी एनर्जीज यहाँ पर रहेंगी। तो फर्स्ट मैसेज मुझे यहाँ पर यही मिल रहा है आपके लिए कि आने वाले थर्टी डेज में आप आप उन सब जो चीज़ें थी आपकी, जो आपके जो स्पिरिचुअल गिफ्ट थे, भगवान देखो सभी के अंदर गिफ्ट्स देता है। ओके, किसी को आ, किसी का माइंड बहुत शार्प होता है, किसी के अंदर को बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी होती है, किसी के अंदर ऐसी पावर्स होती हैं कि मतलब आ, बहुत दूर की चीज़ों को आ, देख लेना या समझ लेना या जान लेना, या जैसे कहते हैं ना स्पिरिचुअल गिफ्ट्स के इंसान को देखकर उसके बारे में समझ जाना कि हाँ ये इंसान किस प्रवृत्ति का है, किस सोच से हमारे पास आया है। एक पहले से सिचुएशन को जो भांप जाना, परिस्थिति को भांप जाना और उससे आ, जिसके अंदर ये गिफ्ट्स होते हैं ना, यकीन मानिए वो बहुत पावरफुल सोल होती है, बहुत ब्लेस्ड सोल होती है, ठीक है। और फिर जब उसको अपने बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में उसे पता चलता है तो यकीन मानिए वो सोल खुद ब खुद एक आम, एक अपने आप में एक लाइट महसूस करती है, एक प्रकाश महसूस करती है, एक खुद में अपने आप को एक हल्कापन वो महसूस करती है। वो कहते हैं ना कि आ, एक बोझ लेकर चलना अपने ऊपर, अपनी सोल के ऊपर, और उस बोझ को लंबे समय तक ढोते रहना, वो शायद आप पाइल टू उन सब चीज़ों से बहुत ऊपर तक आते हुए मुझे नज़र आ रहे हो। एक आप लाइट और एक प्रकाश जो शायद आपके जो स्पिरिचुअल गिफ्ट्स हैं जो अभी तक शायद आपसे हिडन थे, पता नहीं था, तो वो सारी चीज़ें आप उनके नज़दीक जाते हुए मैं देख रही हूँ आपको। और काफ़ी आप अपने अंदर एक लाइट, एक प्रकाश यहाँ पर आपका नज़र आ रहा है आपको। ओके, मैं यहाँ पर एनर्जी डेक से देखती हूँ अब आपके लिए next thirty days, next thirty days pile two के लिए क्या चेंजेस हैं, क्या ब्लेसिंग्स हैं। ब्लेसिंग्स यही है आपकी कि आप अपने गिफ्ट्स के बारे में आप जान रहे हो। ओके, गिफ्ट्स के बारे में आप समझ रहे हो। यहाँ पर फर्स्ट कार्ड है आपका एनिमीज, ओके, सेकंड है आपका Third chakra archangel Chamuel and third card है आपका अटैचमेंट। ओके, तो यहाँ पर पाइल नंबर टू आने वाले थर्टी डेज जो आप, मैं अभी इस कार्ड से आपको बता ही रही थी यहाँ पर कि आप है ना, आप अपनी चीज़ों के बारे में आप जान लोगे कि हाँ भगवान ने मुझे आ, क्या सौगात दी है, क्या खूबसूरती दी है और क्या चीज़ें थी जो मैं मिस कर रहे थे या कर रही थी। और उनको एक कहते हैं ना कि जब तक हम अपनी, अपने, अपने आप को नहीं समझेंगे, अपनी सोल को नहीं समझेंगे, हमारी अंदर क्या चीज़ें हैं जब तक हम उनको नहीं समझेंगे तब तक हम शायद अपने आप से नहीं जुड़ पाते हैं। ओके, क्योंकि आप है ना अब आने वाले थर्टी डेज में आप एक अपनी एनर्जी को बैलेंस कर रहे हो, काफ़ी हद तक आप बैलेंस कर रहे हो। ठीक है, आपको बहुत सारी चीज़ें आपके बारे में पता चलेंगी और आप उनके ऊपर वहाँ पर सोच विचार करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो। आप, आपकी वो कहते हैं ना, आपका माइंड, आपका माइंड बहुत ज़्यादा आपको पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जाएगा। कुछ ड्रीम्स के थ्रू या कुछ आ, कहते हैं ना कि हमारे अंदर आइडियाज़ आते रहते हैं, बैठे-बैठे कुछ आइडियाज़ आते रहते हैं, तो वो उन आइडियाज़ के थ्रू आपको अपने बारे में बहुत सारी चीज़ें आपको जानने के लिए मिलेंगी। ठीक है, यहाँ पर आपका थर्ड चक्रास, यहाँ पर आपका जो आपका क्रिएटिविटी का होता है, जो मैं इस चीज़ को भी बता रही थी आपको, क्रिएटिविटी जो भगवान हमें देता है, स्पिरिचुअल गिफ्ट्स देता है यहाँ पर, ठीक है, वो आप उन सब चीज़ों को बहुत आ, जान पाओगे और समझ लोगे। ओके, एंड आपका सेकंड चक्रा, ठीक है, सेकंड चक्रा जो कि होता है सेक्रल चक्रा। सेक्रल चक्रा ये हमारी रिलेशन के बारे में बताता है, हमारी भावनाओं के बारे में बताता है यहाँ पर, ठीक है, कि हम कहाँ किन सब चीज़ों में अटके हुए हैं जो हम आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, हम अपनी ग्रोथ नहीं देख पा रहे हैं। तो वो जो एक रास्ता होता है ना कि जो आपको रोक के रखा है, एक रास्ता किसी गलत रास्ते पर थे शायद आप, ठीक है, काफ़ी अटैचमेंट में यहाँ पर देख रही हूँ, जो कि अटैचमेंट ऐसा था वो रिलेशन से रिलेटेड भी हो सकता है यहाँ पर। और कहते हैं ना कि जिससे ज़्यादा हम ज़्यादा अटैच्ड हो जाते हैं तो हमारा हमारी जो एनर्जी है, हमारे जो गिफ्ट्स हैं, हमारी जो ऊर्जा है, वो उसी उसी दिशा में बहने लगती है। ओके, तो यहाँ पर आपके लिए वही है कि नेक्स्ट थर्टी डेज में आप अपनी ऊर्जा को अपने अपने अपनी चीज़ों के ऊपर काम करते हुए आप नज़र आ रहे हो, एक अपनी एनर्जी को शिफ्ट कर रहे हो और आपके अंदर एक क्रिएटिविटी जो भगवान ने आपको जो चीज़ें दी हैं तो उनके ऊपर यहाँ पर आप सोच विचार करते हुए नज़र आ रहे हो, ठीक है। और एक काफ़ी चीज़ें हैं जो आपके अंदर, जो उन सब चीज़ों को आप पहचान पा रहे हो और सोच पा रहे हो, समझ पा रहे हो, ठीक है। और एक स्ट्रॉन्गली यहाँ पर डिसीजन भी ले पा रहे हो। आपका यहाँ पर आपके जो गिफ्ट्स हैं भगवान ने जो आपको दे रखे हैं, ठीक है, उनको आप बहुत खूबसूरती से अब उन सब का एक, अगर आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हो, बहुत ज़्यादा पैशनेट एनर्जी हो सकती है आपकी, लेकिन एक फिर से अपनी एनर्जी को अपने ऊपर लगाना, सही तरीके से, सही सोच से, सही सूझबूझ से, ओके, तो वो आने वाले थर्टी डेज आप अपने ऊपर यहाँ पर काम कर रहे हो, अपने आप को हील कर रहे हो, एक अटैचमेंट से आप बाहर निकल रहे हो, एक ऐसी ब्लैक एनर्जी से या ऐसे ब्लॉकेज से आप बाहर की तरफ आ रहे हो जो आपको एक पॉजिटिविटी की तरफ लेके जा रहा है, जो आपको एक ग्रोथ की तरफ यहाँ पर लेके जा रहा है। और काफ़ी जब आप करोगे तो आप अपने आप में काफ़ी लाइट महसूस करोगे और ख़ुद अपने आप को हल्का सा यहाँ पर महसूस करोगे। ओके, यहाँ पर मैं टेरो से देखती हूँ आपके लिए आने वाले थर्टी डेज आपके लिए कैसे रहने वाले हैं। एक काफ़ी जब आप इन सब चीज़ों को काम करोगे, जब इन सब चीज़ों के ऊपर अपने आप को पहचानोगे, तो यहाँ पर एक कहते हैं ना कि जब तक हम खुद नहीं करेंगे तब तक वो कॉन्फिडेंस भी हमारे अंदर से नहीं आता है। एक दूसरा जब कोई काम करता है तो हम खुश हो जाते, चलो हमारा काम हो चुका है, लेकिन उसी काम को जब हम खुद करते हैं तो उसका स्वाद और उसका मज़ा कुछ और ही होता है। हमें अपने आप पर ही प्राउड फील होने लगता है, हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल एक फिर से जाग उठता है, एक बिलीफ सिस्टम हमारा फिर से काम करने लगता है। ओके, तो यहाँ पर आपके लिए नेक्स्ट थर्टी डेज आप काफ़ी ऊपर की तरफ यहाँ पर उड़ान भरते हुए मुझे नज़र आ रहे हो। और क्योंकि positive positive thinking, okay, positive सोच बहुत मायने रखती है। यहाँ पर फर्स्ट कार्ड आया है आपका king of pentacles and strength, and the sun. हम्म आने वाले देखो थर्टी डेज आपके है ना, काफ़ी आप आ, एक जो मैं बता रही थी एक अटैचमेंट जो कि आपका एक एक ब्लॉकेज था आपका, काफ़ी आप जहाँ पर आप वहाँ से निकलना आपके लिए बहुत ज़रूरी था। ओके, तो उससे आप बाहर निकल रहे हो। जो आपको एक बांध के रखी हुई थी चीज़ें आपकी, आ, आपकी फाइनेंशियल चीज़ें भी हो सकती हैं यहाँ पर काफ़ी उन सब चीज़ों पे ऊपर, जैसे कहते हैं ना कि जब हमारा बहुत ज़्यादा दिमाग एक ही चीज़ में घूमता रहता है, एक ही चीज़ में घूमता रहता है, घूमता रहता है, तो वहाँ क्या वो वो खुद ही एक ब्लॉकेज होने लगते हैं। किसी किसी के लिए यहाँ पर ये मैसेज है, प्रॉपर्टी, पैसा, तो वो कहते हैं ना ब्लॉकेज बन जाता है। लेकिन यहाँ पर आने वाले थर्टी डेज में आप काफ़ी अपनी बुद्धि, अपने ज्ञान, अपनी लगन से आप काफ़ी अपने लिए रास्ता निकाल पा रहे हो, क्योंकि यहाँ पर आपके अंदर जो स्पिरिचुअल गिफ्ट्स हैं, आप अपने ऊपर काम कर रहे हो, आपके अंदर काफ़ी स्ट्रेंथ है। ओके, काफ़ी आप हर चीज़ को अच्छे से हैंडल आप कर रहे हो। चाहे आपके सामने कितनी भी आ, ऐसी सिचुएशन आ जाए कि हाँ ये चीज़ थोड़ी मुश्किल है, लेकिन आप उसको फिर भी कर पाओगे, क्योंकि कार्ड द सन का है। ओके, यहाँ पर आने वाले थर्टी डेज में बहुत ज़्यादा आप आपके अंदर एक शिफ्टिंग मुझे नज़र आ रही, एक चेंजेस काफ़ी मुझे यहाँ पर आपके नज़र आ रहे हैं। ये ब्लैक है, ओके, और ये आप देख रहे हो सन यहाँ पर रुका हुआ है, और यहाँ से फिर फ्लो पकड़ लेना, ग्रोथ, अपॉर्चुनिटीज, अबंडेंस, हर चीज़ की अधिकता यहाँ पर, ठीक है। ये ये जैसे कहते हैं ना काली रात और ये फिर से सवेरा, वो यहाँ पर मैं चीज़ें देख रही हूँ आपके लिए, ठीक है। मैं यहाँ पर चक्रा से देखती हूँ। Thank you universe, thank you so much. आने वाले थर्टी डेज कैसे रहने वाले हैं? Okay, persistence and wisdom and recovery. यहाँ पर देखो आ, बिल्कुल आपके आने वाले तीस दिन आप काफ़ी आपके अंदर रिकवरिंग आप देखोगे, पॉजिटिविटी देखोगे, काफ़ी अबंडेंस यहाँ पर देखोगे। क्यों? क्योंकि आपके अंदर काफ़ी एक पावरफुल आप अपनी चीज़ों का जो भी गिफ्ट्स हैं आपके अंदर, बहुत बहादुरी से, बहुत समझदारी से, बहुत अपनी जो ज्ञान है, अपनी जो बुद्धि है उसका यूज़ करते हुए आप एक खुद अपनी अपनी सक्सेस को आप खुद यहाँ पर मैनिफेस्ट करोगे। कहते हैं ना कि जब तक हम, जो कि मैंने अभी बोला आपके लिए कि जब तक हम नहीं करेंगे तब तक वो चीज़ें वही की आगे नहीं बढ़ पाती, और जब हम खुद करने लगते हैं, सॉरी, तब तक जब हम खुद करेंगे तब जब वो जाके वो चीज़ें फिर से फ्लो होने लगती हैं और फिर से एक पॉजिटिविटी, सक्सेस, वो सब चीज़ें फिर से उस रास्ते पर आने लगती हैं। ठीक है, एक अटैचमेंट से बाहर निकलने वाले हो आप, अपने ऊपर काम कर रहे हो, अपनी नॉलेज को, अपनी स्ट्रेंथ को, आपके अंदर क्या है उन सब चीज़ों को जान पा रहे हो। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक, एक चीज़ें ऐसी थी जो आपको शायद डिसीज़न नहीं ले पा रहे थे कि क्या करना है क्या नहीं करना है। ठीक है, कोई चीज़ें थी शायद आपको छोड़ना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा होगा, लेकिन फाइनली आप उन सब चीज़ों से बाहर आओगे, आप सन की तरफ जाओगे और काफ़ी रिकवरिंग आपके अंदर आपकी हर सिचुएशन में यहाँ पर देख रही हूँ। ओके, यहाँ पर लव रिलेटेड काफ़ी स्ट्रेंथ आपके अंदर आने वाली है एंड आपकी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ अबंडेंस है आपकी लाइफ में, हर चीज़ में यहाँ पर रिकवरिंग है आपके लिए। ओके, पाइल नंबर टू, तो पाइल नंबर टू ये थर्टी डेज़ के आपके लिए एनर्जीज निकली थी, ये थी रीडिंग, तो इसको मैं यहीं पर क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रेजोनेट होगी, अगर होती है तो please like comment subscribe. Thank you, thank you so much and bye pile two.